पोहे से इतनी टेस्टी रेसिपी ना, जिसे आप इस तरीके से बना लेंगे ना तो इसके फ़ैन ही हो जाएँगे। तो अब आपको पता ही चल गया होगा कि इस रेसिपी से मैं क्या बनाऊँगी, वड़े, वो भी क्रिस्पी और क्रंची। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इस मेज़रमेंट से ना, यानी लगभग एक कटोरी के करीब मैंने पोहा लिया है। पोहा को मैं पानी में अच्छी तरीके से भिगो के रख दूँगी और ये एक कटोरी मतलब आधी कटोरी के लगभग है, इस मेज़रमेंट से लिया है। तो इसमें भी सूजी भी मैं भिगो के अच्छी तरीके से रख दूँगी ताकि ये भी अच्छी तरीके से फूल जाए। और ये दो बॉयल आलू को मैं इस तरीके से क्रश कर लूँगी ताकि इसकी गुठलियाँ ना रहे और जब भी हम इसका जो भी डो बनाएँगे ना वो इसका बिल्कुल परफेक्ट बने। तो कंटिन्यू इसी तरीके से मैं सारे आलू को देखिए क्रश कर लूँगी। तो आलू अच्छी तरीके से क्रश हो गए, इधर पोहा भी अच्छी तरीके से फूल गया। देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से जो मैं इसे मसल रही हूँ ना तो ये अच्छी तरीके से मसल भी जा रहा है। तो इसे भी डाल देंगे और सूजी भी हमारी अच्छी तरीके से फूल गई है। तो इन सभी को डालने के बाद ना अब इसमें मसाले ज़्यादा नहीं पड़ते, कुछ ही मसालों में बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। एक चौथाई चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स लिया है, खूब सारा हरा धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। बाकी इसमें देखिए कोई मसाले नहीं डाले और इतना टेस्टी रेसिपी बनी थी ना कि बच्चों ने इसे तो मांग मांग कर खाया। तो आप समझ सकते हैं जब बच्चों को अच्छी लगी तो वो रेसिपी तो कभी फेल ही नहीं हो सकती और इतनी क्रिस्पीनेस के साथ। तो जब तक इसे मलेंगे तब तक इसका इस तरीके से डो ना बन जाए। देखिए तो कंटिन्यू मैं जब इस तरीके से मलती रहूँगी तो एक डो बन जाए तो इसे इस तरीके से रख देंगे। अब ये ते हथेलियों पे तेल लगाकर इसका गोल सर्कल करके ना इसको हम वड़े के शेप देंगे और बहुत आसानी से ये देखिए शेप भी बन जा रहा है और इतने टेस्टी वड़े बने थे ना कि बस इसी तरीके से सारे मैं तैयार कर लूँगी एक एक करके। टाइम भी नहीं लगता, बहुत आसानी से रेसिपी बन भी जाती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। एक एक करके सभी वड़ों को मैं इस तरीके से तैयार कर लूँगी। कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। इस बात का ज़रूर ध्यान दें कि तेल का टेम्परेचर ना बिल्कुल अच्छा खासा गर्म होना चाहिए, नहीं तो तेल का टेम्परेचर गर्म नहीं होगा ना तो ये बिखर जाएँगे तेल में ही। तो जब ये एक तरफ से सिक जाए तो अलट पलट कर इसको क्रिस्पीनेस के साथ पकाएँगे। और ये रेसिपी की खास बात पता क्या है कि बहुत आसानी से कम सामान में घर की चीज़ों से ही बन जाती है। जब तक इसका कलर ब्राउनिश इस तरीके के ना हो जाए ना तब तक इसे हम सेकेंगे। और जब इसका कलर ब्राउनिश हो जाए तो देखिए जब मैं इसे निकाल रही हूँ ना तो कितने यम्मी दिखाई दे रहे हैं और मन कर रहा है अभी ही इसे खा ले। आप इसे इवनिंग स्नैक्स में, घर में छोटी मोटी पार्टी हो, कभी भी हो, पेस्ट रेडी करके रख दीजिए फ्रिज में और इसे निकाल के फटाफट से बनाइए तो आपकी तारीफ़ होगी और सब इसी पूछेंगे कि आपने ये रेसिपी कैसे बनाई। तो चलिए इसे नेक्स्ट प्रोसेस के लिए चलते हैं। सर्विंग प्लेट में डाल रहे हैं तो इसका क्रंचपन इतना अच्छा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी रेसिपी। तो इसे आप एक बार इस तरीके से बनाइए रेड सॉस के साथ तो इसका टेस्ट डबल ही हो जाता है। बच्चे हो या बड़े, जब इन्हें इतनी अच्छी रेसिपी मिल जाए तो खाने से कोई मना नहीं करता। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा।